Hello दोस्तों दोस्तों आज हम इस Video में बात करेंगे कि जो कि दीवार में crack आता है और जो कि सीमेंट के ख़राब के वजह से, जो कि वाल का ख़राब के वजह से हमारा जो कि पुट्टी है, पुट्टी भी ख़राब हो जाता है, उसका repair कैसे करें आज हम इस Video में बताएंगे। तो फ्रेंड्स मेरा रिक्वेस्ट है इस Video को फास्ट से लास्ट तक देखें ताकि कुछ आपका भी हेल्प हो सके और कुछ आप भी ए, कुछ दीवार में ऐसा पाते हैं तो आप भी repair कर सकें। तो आपसे मेरा विनती है तो ये Video को फास्ट से लास्ट तक देखें। तो चलिए दोस्तों ये Video को हम शुरू करते हैं। इससे पहले फ्रेंड्स मैं बता देना चाह रहा हूँ कि मैं इस तरह का Video पेंट के रिलेटिव Video में लाता हूँ। आपका कुछ भी कुछ भी क्वेश्चन है तो मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। तो फ्रेंड्स चलिए हम इसके बारे में बात करते हैं। फ्रेंड देखिए, जब हम हमारा दीवार जो कि कुछ crack की तरह आता है और जो कि सीमेंट ख़राब होने के वजह से हमारा पुट्टी भी ख़राब हो जाता है, तो इसमें हम क्या करें फ्रेंड, ये क्यों होता है, इसका कारण बहुत भी है, लेकिन मैं कुछ कारण बता देता हूँ। फ्रेंड्स जब भी हमारा जो कि बाहर का साइड पानी में भीगा हुआ रहता है, नहीं तो बारिश के टाइम में जो कि पूरा वॉल भीग जाता है, तो उसका कुछ इफ़ेक्ट जो कि अंदर में आता है। तो अंदर में आने के बाद जो कि सीमेंट प्लास्टर है, प्लास्टर भी पूरा जो कि भीगी हुई रहता है और उसका इफ़ेक्ट पूरा पुट्टी के ऊपर पड़ता है। पुट्टी के ऊपर पड़ने के बाद वो पूरा ख़राब होता है। और तो फ्रेंड्स इसलिए हमने जब भी घर का काम करें, पेंट का काम करें, तो बाहर का बहुत अच्छी तरह से काम करेंगे। जो पेंट हमारा जो कि वाटर प्रूफ रहेगा, वाटर को इफेक्ट नहीं करेगा, वो पेंट हम लगाएंगे। इस तरह मैंने मेरे Video में भी दिखाया है और दिया भी, जो कि किस तरह का पेंट हम यूज करें ताकि वो जो कि दीवार पर इफेक्ट ना आए। तो आप जाकर Video देख सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये तो हम बाहर का दीवार ठीक कर देंगे जो कि पेंट के वाटर प्रूफ पेंट मारकर, लेकिन अंदर का भी हो गया, अभी क्या करेंगे फ्रेंड, पहले हमने <clears throat> जहाँ पर हुआ है उसी को पूरा क्लीन करके पूरा साफ कर लेते हैं। जितना भी होता है जो कि पुट्टी ख़राब हो गया है उसको पूरा निकाल देते हैं। जितना चाह जितना निकलता है वो निकालने दो, लेकिन पूरा निकाल देंगे। उसके ऊपर फ्रेंड उसके ऊपर हम दोस्तों Damp Proof लगाएंगे। Damp Proof का बहुत बढ़िया प्राइमर आता है, जो कि ये प्राइम ये प्राइमर बहुत बढ़िया है और जो कि वाटर को ऑब्जर्व नहीं करता है। ये एक्सटीरियर प्राइमर है, तो हमारा पुट्टी ख़राब हो गया तो तो उसको हम लगाएंगे तो प्लास्टर में लगाएंगे तो बहुत बढ़िया काम देगा। तो इसको हम अंदर ही लगाएंगे, जो कि पुट्टी के ऊपर ना आने दे। पुट्टी के ऊपर आएगा तो, तो फ्रेंड्स जो कि कुछ हम कलर मारते टाइम वो वो दिखाई देगा, जो कि कुछ वाइट वाइट दिखाई देगा, इसलिए अंदर ही रहने देंगे। वो हम जिस तरह मार रहे हैं, जिस तरह पेंट कर रहे हैं, उसी तरह ही आप करिए। उसके ऊपर फ्रेंड्स वो प्राइमर होने के बाद हम पुट्टी को अच्छी तरह से मिक्सिंग कर लेंगे। अच्छी तरह से मिक्सिंग करने के बाद हम जो कि पुट्टी को भी उसी लेवल में, जो कि दीवार के लेवल में पुट्टी को लगाएंगे, ऊंचा नीचा नहीं करेंगे, दीवार के लेवल ही लगाएंगे ताकि दीवार में वो लेवल साइज हो जाए। तो फ्रेंड्स बस ये वीडियो में इतना है, क्योंकि मेरा वीडियो तो बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए मैं ये वीडियो को इतना में ही रखता हूँ। तो आपका कुछ क्वेश्चन है तो मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। Thank you.